2021 की Fall Fallish Trip को हमने Boston से स्टार्ट की थी जिसमें पहले कुछ दिनों में हमने देखा New England के दो छोटे से टाउन, Stove and Range ले जो फेमस है यहां के Fall Colors के लिए और उसी ट्रिप को कंटिनू करते हुए हम पहुच गए Acadia National Park जहां पहले दिन हमने घूमा यहां का Park Loop Road and we visited famous Cadillac Mountain Summit आज हम आपको लेके चलते हैं यहां के एक फेमस पर थोड़ी से डेंजरस आइं बीहाइव ट्रेल पर हम खड़े हैं सैंड बीच के पार्किंग लॉट में और यहां से स्टार्ट होती है बीहाइव ट्रेल लेके हम लोग जाएंगे उस मांटन टॉप पर वीडियो में तो लो हमने पॉने नोव बजे बी आइव ट्रेल चाड़ना चालू किया और इस ट्रेल का टोटल डिस्टंस से टू माइल्स राउंड ट्रिप के लिए और इसका जो इनिशल पार्ट है वो तो बहुत ही रोकी है और काडिया में पहले दिन जब हम लोग घूम रहते हैं तो इतने दिखेते हैं लेकिन ये ट्रेल पे हाड़ले हम लोग पांच मिनिट ही चले लेकिन इतने सारे फॉल कलर से बहुत मस लग रहा है लेकिन हाँ थोड़ी सी स्ट्रेनियस है क्योंकि स्टार्टिंग से पूरा ऐसा अफवर्ष हील चड़ना है और वह भी बहुत रॉकी पार्ट से चड़ना पड़ता है तो इस ट्रेल का पहला पॉइंट टू माइल से वह हमें चलना पड़ता है और फिर जो इंटर्सेक्शन आया था वहां से राइट लेकिए हम लोग कंडी में करेंगे भी हैं वैसे इंटर्सेक्शन के बाद अल्मोश यह जो ट्रेल पूरा एसा वर् सीरियसली क्या मस लग रहा यार और वेदर भी अच्छा है क्योंकि साधा प्राइट हो गया तो यह त्रीज का कलर इतना नहीं अच्छा लग रहा था लग रहा था लिए और पूरे ट्रेल पे इन्होंने ब्लू मार्क करके रखा है मतलब ट्रेल फॉलो करने के लिए बहुत कोई कोई सेक्षिन बहुत नहरो है तो इसा रुक रुक के जाना पड़ता है तो जब बी प्रिपेर्ड पर दाए ग्राफिक जैम हाँ वह जो है सैंड बीच है और वहां पर पार्किंग लोटे है वहां से हम लोग है अभी अब झाल ठाहँ अजड गाल नहीं ऊगी के वा के लग़ा प्रॉप तारोपल करहा बील택 करने शॉपलल लगभिक प। कैसे लग़रा अबे तक फड़ीन अचा हमास तक रान सीथखा है उनने प्रॉपर रेलिंग लगा है, बुड़ या प्रॉपर पहुंच गे उपर तो कैसे लगा यहां पे हाइक करके बहुत मजाया बहुत मतलब मस्त है यहां से जो टॉप से व्यूज है जस्त अमेजिंग मतलब यह अकाडिया घूमने का बेस्ट तरीक है कि आप हाइकिंग करो यहां के ट्रील्स एक्स्प्लोर करो और यह चल इतनी भी कोई डिफिकल नहीं थी क्यूंकि शॉट थी मतलब देड माइल का ही तो अगर आप नॉन्ट्रॉप नीचे से उपर आते हो तो अदे गंटे में उपर पह है और वहां से व्यूस भी बहुत सही है और जब हम लोग अकाडिया में ड्राइब कर रहे तो अभी इतना लग नहीं रहाता है कि इतना अच्छे फॉल कलर से लेकिन अभी टॉप से जो व्यू है यहां से फॉल कलर बहुत जबर्दस और नीचे जब हम स्टार्ट करें तब वो काफी रिस्की होगा नीचे उतरने के लिए तो यहां पर अगर आप इस लूप पर कांटिन्यू करेंगे तो एक लूप ट्रेल है विच इस एजएर वे टो गेट डाउं तो हम लोग वही लेने वाले तो अगर आपको यह टॉप पर आना ही है व्यू के लिए और अगर तो यह जो दूसरा अल्टरनेटिव रूट है आप वो लेके भी आ सकता है उसमें सिर्थ थोड़ा सा इधिंग 0.2 या 0.4 माइल एक्षा चलना पड़ता है लेकिन यह बहुत एजए आइस कंपेर्ट तो डाट रूट कि अधर से समय अपने को एक जंक्चन लगे गा तो यह जंक्चन से लेफ्ट लेकिए हम लोग वापिस जाएंगे लूप रोड पे जहां पे सैंड बीच पे हमने पार्क किया कि यह पाद भी इतना कोई इजी नहीं है कि स्ट्रेट एक्डम राइट पुरा रॉक की पाती है मतलब रॉक्स को यह आपको नीचे उतान है कि इतना स्केरी नहीं है जो वह रेलेंग्स और वह थे और क्लिफ एज पे आप चड़ रहें एक्डम वर्टिकल वैसा नहीं है हम वह यह अब फрос जंक्शन पर वापिस आ गया है अब जो जाते समय हमने जो ट्रेल लिया था वह बहा पर इतने वाप्स बहुत आते समय जो ट्रेलल लिया उस पे जो फाल डर्बर दस थे लेकिन जाते समय के ट्रेल पर जो वैली चे व्यू बहुत जबरदस्त है तो अगर आप यह लूप ट्रिल करते हो तो जाते समय अपने को वैली के व्यूज भी दिखेंगे और आते समय फॉल कलर्स भी दिख जाएंगे प्लस आते समय यह थोड़ा सेफ ऑप्षण भी है यह हमने कर ली यह और यह यह और यह यह जोगा मुझे बहुत मस्त लगया सब कुछ था इसमें ड्रामा त्रिल जो भी अपने बॉलिवुड मूवीज में होता है वह पूरा था था थोड़ी शेनेस्ती लेकि नितनी भी नी और मतलब देड़ दो घंटे में तो कंप्लेट भी अब हम लोग नीचे उतर के आगे और नीचे उतरने को हमको लगा अल्मोस्ट लाइक 35-40 मिनिट्स अब हम जा रहे वापस अपने कार की तरफ और वहां पर हमारे बाकी के फैमिले मेंबर्स भी मिलने वाले है यह हम आगे सैंड बीच और यहां से हम कर रहे हैं ग्रेट है ट रहे हैं और यहीं है स्टी इंड आप दी श्तेंड बीच अर अभी देख है वियू से इपर से व्यूस के लिए का लिए यह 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 यहां को देखे ए help you like to hike or you like beach I like Beach and I now where you wanna go you want to hike or you want to go back to Beach okay then let's go to B सेंड बिच से पार्क लूप रोड पे ड्राइव करके हम लोग जा रहे थे जॉर्डन पॉंड रिश्टोरेंट में लंच करने के लिए बट ऑन दे वे ये ब्यूटिफुल सा पॉंड दिखा एंड ओवेसली हम लोग यहां पे फिर फोटो लेने के लिए रुक गया हम लोग अब यह जॉर्डन पॉंड रिश्टोरेंट में तो गहते हैं लेकिन वहां पे एक्चुली रिजर्वेशन लगता है जो हमें पता नहीं था तो आज के लिए तो हमें रिजर्वेशन मिला नहीं है लेकिन हम लोग वह अब्जर्वेशन डेक पे जाके हैं और वहां से भी यह पॉंड का व्यू तो मस लग रहा था और उसके लिए वैसे कोई रिजर्वेशन नहीं चाहिए तो अगर आपको रिश्टोरेंट भी नहीं जाना है तो आप वह अब्जर्वेशन डेक पे जाके हम लोग पार्ट लूप रोड से नौर्थी स्थार्बर जा रहेते हैं और बीच में एक छोटा सा गार्डन दिखा लेकिन इतना ब्यूटिफूल था मतलब मेरे आगे तीन-चार कारते उन्होंने भी साइड में रोग के सब लोग रोग के यहां पर पार देखने के लिए आ अगरा है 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 अगर जाने के रस्ते में यह हम को एक ब्यूटिफल सा विव पॉइपॉइंट मिला है जहां से मतलब मांटन से बैकड़ॉप में लेक है और बड़र्स इतने ब्यूडिफूल लग यहां बहुत चारे प्रफेशनल फोटोगर्रफ जो इसका फोटो लेने के लिए ट्राइपॉड और बड़े बड़े लेंस वाले कामरा लेके ख़ड़े है तो इस रियली अमेजिंग अब वह फोटो जब वीडियो में इतना कैप्चर नहीं हो रहा है जितना मतलब एक्च्छल देखके लग रहा है यहां से हीलने का मन बिल में का फेमस लॉब्स्टर ट्राइ करने का प्लाइन कर रहे है लेट सी हाओ इट गोस मतलब क्या टेस्ट है या मिलता भी है अनि बड़े बड़े क्यूज है इसमें भोलोग यहां से लॉब्स्टर बॉल कर दा यह पूरा और उसको इसको मतलब बटर के साथ वगरा खाने का बट अनफर्चुनेटल अभी वह और लॉब्स्टर दे नहीं रहे है और में एक्चुली लॉब्स्टर के लिए बहुत पर मसा यहां पर मतलब लॉब्स्टर फेस्टिवल भी होता है काफी सारे रेस्टोरेंस में इंकोयर करने के बाद फाइनली चार्ट रूम रेस्टोरे कामने और बहुत मज़ा आया हूँ आपको भी हमारा वीडियो देखके उतना ही मज़ा आया हूँ मिलते हैं अगले वीडियो में बाबाई